नमस्कार दोस्तों, मैं जितेश कौशिक एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel public reaction T V पर। तो कैसे हैं आप सभी, उम्मीद करता हूं बढ़िया ही होंगे। दोस्तों, हरियाणा राज्य की हर छोटी बड़ी खबरें व ताज़ा खबरें सबसे पहले पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करके जुड़ जाए आपके अपने YouTube channel public reaction T V पर। साथ ही घंटे का बटन अवश्य दबा ले, जिससे कि हमारी हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आ सके आपके पास। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आप देख रहे हैं हरियाणा का उभरता हुआ न्यूज़ चैनल। तो चलिए चलते हैं अपनी खबरों पर। किसानों की आज सरकार से बातचीत, कृषि कानून तीन साल होल्ड करने की कर सकते हैं मांग, डेढ़ साल वाला प्रपोजल नामंजूर। जी हाँ, बड़ी अपडेट निकल के आ रही है आज अभी के आप सभी के लिए। चलिए रुक करते हैं अपनी खबर पर। कृषि कानूनों के खिलाफ किसान आंदोलन का आज अट्ठावनवां दिन है। बुधवार को किसानों से बातचीत में सरकार ने प्रपोजल दिया कि कृषि कानूनों को डेढ़ साल तक होल्ड कर सकते हैं। साथ ही आपको बता दें, इसके बाद उम्मीद जागी कि अब शायद किसान मान जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। किसान नेताओं ने गुरुवार को दिन भर बैठक करने के बाद देर रात कहा कि सरकार का प्रपोजल मंजूर नहीं है। उन्होंने कहा कि कानून रद्द होने चाहिए और एम एस पी की गारंटी मिलनी चाहिए। आगे आपको बता दें, अब किसानों की सरकार के साथ बारहवें दौर की मीटिंग आज होगी। इसमें किसान अपना फैसला सरकार को बताएंगे। किसान आंदोलन से जुड़ी जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, तीन साल कानून होल्ड करने की मांग का सुझाव भी आया। जी हाँ, किसान नेताओं की बैठक में यह चर्चा हुई कि सरकार को नया प्रस्ताव दिया जाए, जिसमें कानून को तीन साल तक होल्ड करने का हलफनामा सुप्रीम कोर्ट में देने, प्रति एकड़ तीन लाख के एग्रीकल्चर लोन की लिमिट बढ़ाकर पाँच लाख करने तथा ब्याज दर पुरानी रखने और मृतक किसानों के परिजनों को मुआवजा देने की मांग शामिल हुई। जी हाँ, ये बड़ी अपडेट निकल के आ रही थी किसान आंदोलन से जुड़ी हुई। अगली जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है वो हम आपको बता दें, किसान नेता बोले सरकार बस आंदोलन खत्म करवाना चाहती है। जी हाँ, किसान मजदूर संघर्ष समिति के नेता एस एस पंडेर ने मीटिंग से पहले कहा, सरकार की स्ट्रेटेजी हमें फंसाने की थी या मिठाई में जहर छिपाने जैसा था। सरकार चाहती है कि किसी तरह आंदोलन खत्म हो जाए। हमने सरकार का प्रपोजल नामंजूर कर दिया है। सरकार से आज की मीटिंग में कृषि कानूनों को वापसी और एम एस पी की बात होगी। अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारी खबरों पर एक प्यारा सा लाइक जरूर दें। जी हाँ दोस्तों, और साथ ही खबरों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में इन खबर पर आपकी क्या है राय वो हमें ज़रूर बताएं। आज की खबरों में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली खबर में। जब तक सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए आपके अपने YouTube channel public reaction T V से, और साथ ही घंटे का बटन जरूर दबा ले ताकि हमारी हर एक नई वीडियो पहुँच सके आपके पास सबसे पहले। जय हिंद, जय भारत।